Atlanto-axial instability या AAI या फिर C1-C2 instability क्या होती है? हमारे स्पाइन के सबसे ऊपर के दो वर्टेब्राज या मणकों को हम C1 C1 या C2 कहते हैं। ये C1 और C2 जो हैं ये हमेशा एक फिजियोलॉजिकल नॉर्मल रेंज के अंदर ही मूव करते हैं। मतलब जब हम गर्दन हिलाते हैं किसी भी डायरेक्शन में तो ये दोनों साथ में मूव करते हैं। लेकिन जब इनका मूवमेंट नॉर्मल रेंज से बाहर चला जाता है, मतलब C1 और C2 एक सिंक्रोनाइज्ड मूवमेंट ना करते हुए जैसे एक दूसरे के ऊपर से फिसलने लगे या एबनॉर्मल मूवमेंट होने लगे, तब हम इसको C1-C2 instability कहते हैं। ये चोट लगने से हो सकता है या डीजनरेटिव कंडीशंस में हो सकता है या रूमेटॉइड आर्थराइटिस, मारफान सिंड्रोम या फिर ऑस्टियोजेनेसिस इम्परफेक्टा, इन सिचुएशंस में ये हो सकता है। मोस्ट कॉमनली ये चोट लगने से या ट्रॉमा से होता है। तो जब ये symptoms इसके इसके इस तरह के होते हैं कि जैसे माइलोपैथी के symptoms होते हैं, जैसे हाथों या पैरों में सुनपन आना, भारीपन आना, मूवमेंट में दिक्कत होना, मोशन यूरिन का कंट्रोल जाना या चलने में बैलेंस जाना या जकड़न रहना शरीर में, या फिर सर के पीछे इस भाग में जिसको हम सब ऑक्सीपिटल हेडेक कहते हैं वो होना। रेयरली अगर इसमें ब्लड फ्लो वाली वेसल्स दबने लगती हैं तो फेंटिंग अटैक्स या बेहोश होना, सर दर्द होना, आंखों में देखने में दिक्कत या फिर कान में कोई दिक्कत, इस तरह की चीज़ें भी होने लगती हैं जबकि क्रेनियल नर्व इन्वॉल्वमेंट इसमें शुरू हो जाता है। तो अगर इस तरह के कोई सिम्टम है, आपके डॉक्टर ने आपका एमआरआई या एक्सरे किया है जिसमें कि इसका डाउट लग रहा है, तो हो सकता है वो आपका डायनामिक एमआरआई या डायनामिक एक्सरे करें। डायनामिक का मतलब है कि वो मूवमेंट के दौरान दो अलग अलग एक्सरे या एमआरआई करेंगे जिससे हमें पता चलेगा कि क्या C1 और C2 अलग अलग मूव कर रहे हैं। अगर ये अलग अलग मूव कर रहे हैं और ये इस्टेब्लिश हो जाता है कि इसमें C1-C2 instability है इस पेशेंट में, तो फिर उसका क्लासिफिकेशन होता है। नॉर्मली इसके चार क्लासिफिकेशन होते हैं जो कि मूवमेंट की लिमिट के हिसाब से होते हैं। रेयर कंडीशंस में या जब इसको जल्दी हम पकड़ लेते हैं शुरुआत के symptoms में ही, तब हो सकता है कॉलर लगाने से या कुछ दवाइयों से या हेलो ट्रैक्शन से इसका इलाज हो पाए। लेकिन अगर symptoms ज़्यादा हो गए हैं, हाथों पैरों में वीकनेस है या माइलोपैथी फ्रैंक डेवलप हो गई है या चक्कर बहुत आ रहे हैं या पैरालिसिस की कंडीशन आ गई है, उस सिचुएशन में हमें इसकी सर्जरी करनी होती है। अब इसकी सर्जरी नॉर्मली हम पीछे से करते हैं और उसमें स्क्रूज और रॉड लगा के C1-C2 को हम फिक्स कर देते हैं। इसको पोस्टीरियर सर्वाइकल फिक्सेशन सर्जरी कहते हैं। इसको नॉर्मली हम लोग अगर सेफ्टी बढ़ाना चाहते हैं या हम चाहते हैं सर्जरी में कोई किसी तरह की दिक्कत ना हो, तो हमारे हॉस्पिटल में तो हम इसको ओआम या थ्री डी रिकंस्ट्रक्शन टेक्नोलॉजी के अंडर करते हैं, जिसमें कि हम सर्जरी के दौरान ही एक सीटी स्कैन जैसी चीज़ होती है उसमें देखते हैं कि स्क्रू प्लेसमेंट एक्यूरेट है कि नहीं, किसी तरह से वेसल इंजरी या नर्व इंजरी ना हो रही हो। साथ ही हम अपने सेंटर में न्यूरो मॉनिटरिंग का यूज़ करते हैं। न्यूरो मॉनिटरिंग मतलब सर्जरी के दौरान ही हम नर्व्स को मॉनिटर करते हैं कि मरीज़ को किसी भी तरह की दिक्कत ना हो।
जब हम ओ आर्म या थ्री डी नेविगेशन और न्यूरो मॉनिटरिंग यूज़ करते हैं तो उससे सर्जरी की सक्सेस रेट बहुत बढ़ जाती है। हमारे पास काफ़ी ऐसे मरीज़ आते हैं जो लेटर स्टेजेस में होते हैं और जिनको सर्जरी की ज़रूरत होती है। तो जब हम इन बातों को ध्यान में रखते हुए नई टेक्नोलॉजी के साथ में सर्जरीज करते हैं तो इसके रिज़ल्ट काफ़ी अच्छे हैं और मरीज़ अपनी नॉर्मल लाइफ में वापस भी चला जाता है। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।